नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आरके ट्यूब चैनल पर मच्छर ना सिर्फ रात की नींद खराब करते हैं बलकि कई बीमारियों का कारण भी बनते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको तीन नए और अनोखे तरीके बताएंगे जिनसे आप मच्छरों से छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहला तरीका है कौफी के ग्राउंड्स का इस्तेमाल कौफी के ग्राउंड्स न केवल आपके बगीचे के लिए फायदे मंद होते हैं बलकि मच्छरों को भगाने में भी मददगार होते हैं ये तरीका न सिर्फ मच्छरों को भगाने में मदद करता है बलकि उनके लार्वा को भी नश्ट करता है कॉफी के ग्राउंड्स में मौजूद तत्व मच्छरों के लार्वा को मारने में प्रभावी होते हैं आप जहां भी खड़े पानी को देखते हैं वहाँ पर कॉफी ग्राउंड्स छिड़क सकते हैं यह सुनिश्चित करता है कि मच्छरों के अंडे और लार्वा नश्ट हो जाएं, इससे मच्छर के अंडे उपर आ जाते हैं और बिना ऑक्सीजन के मर जाते हैं। कौफी के ग्राउंड्स पानी की सतह पर तैरते हैं और मच्छरों के अंडों को आउक्सीजन नहीं मिलने देते। ये एक आसान और सुरक्षित तरीका है, खास कर आपके बगीचे के लिए। कौफी के ग्राउंड्स का उप्योग न केवल मच्छरों को भगाने में मदद करता है, बल्कि यह आपके पौधों के लिए भी एक अच्छा खाद है। आमसी दूसरा तरीका है पुदीना के तेल का इस्तिमार। यह एक प्राकृतिक और प्रभावी उपाय है। पुदीना मच्छरों के लिए बहुत ही अप्रिय होता है। इसकी तेज गंध मच्छरों को दूर भगाने में मदद करती है। आपको बस पुदीना के तेल की कुछ बूंदों को पानी में मिलाना है। यह मिश्रन तयार करना बहुत ही आसान है। और फिर इसे घर के दर्वाजों, खिड़कियों और कोनों पर स्प्रे करना है। यह सुनिश्चित करेगा कि मच्छर अंदर ना आ सके। मच्छर इस गंध से दूर भागेंगे और आपका घर मच्छर मुक्त रहेगा। इस तरह आप बिना किसी रसायन के अपने घर को सुरक्षित रख सकते हैं। तीसरा तरीका है नारियल का तेल और नीम का मिश्रन जो न केवल मच्छरों को दूर भगाता है बलकि आपकी त्वचा को भी पोशन देता है। ये एक प्राकृतिक मच्छर भगाने वाला उपाय है जो आपकी त्वचा को सुरक्षित भी रखेगा और उसे मुलायम और चमकदार बनाए रखेगा। थोड़ा सा नारियल का तेल लें जो अपनी मॉइस्चराइजिंग गुणों के लिए जाना जाता है और उसमें नीम का तेल मिलाएं जो अपने एंटी सेप्टिक और एंटी बैक्टीरियल गुणों के लिए प्रसिद्ध है। इस मिश्रण को अपनी त्वचा पर लगाएं खास कर उन हिस्सों पर जहां मच्छरों के काटने की संभावना अधिक होती है। इससे मच्छर आपकी त्वचा के पास भी नहीं आएंगे और आप बिना किसी चिंता के बाहर का आनंद ले सकेंगे। और ये आपकी त्वचा के लिए भी लाभकारी है जिससे आपकी त्वचा स्वस्थ और चमकदार बनी रहेगी। तो दोस्तों ये थे मच्छरों से छुटकारा पाने के तीन नए और आसान तरीके। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल RK ट्यूब को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप कमेंट में बताएं कि आपका सबसे पसंदीदा तरीका कौन सा है। धन्यवाद।